हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। लेके आई हूँ आप सभी को एक ऐसा मैसेज जो अब तक सारी एनर्जी चल रही थी उस सब का जो एक फाइनल रिज़ल्ट, जो कहते हैं ना कि फाइनल रिज़ल्ट आया है, वो इसलिए आया है या फिर क्यों ऐसा हम सबके साथ में हुआ। तो थंबनेल आपने ज़रूर पढ़ा होगा जिसमें मैंने बोला है फाइव 5D डायमेंशन का एनर्जी। तो 5D डायमेंशन आप सबने सुना, आप सबने जाना, उस सब के लिए सबने काम भी किया। लेकिन जब वो 5D डायमेंशनल एक्टिवेशन जब शुरू हुआ तो उसको लेकर के सबकी एनर्जी ना एक तरह से बिहाइंड डिफरेंट लेवल की हो गई, ठीक है। अब जैसे कि हम अब तक बात करते आ रहे थे कि हमें 5D पे कनेक्शन बनाना बहुत ज़रूरी होता है, 5D से कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी होता है as a twin flame journey के लिए, ठीक है। आप सबने सुना इस सब बातों को, लेकिन यहाँ पे बात ये आती है कि जैसे जैसे ये पोर्टल गया, डिवाइनली पोर्टल गया और लूनर इक्लिप्स गया, फुल मून गया, इस सब पे एक ऐसी एनर्जी क्रिएट हुई ना कि जिसको समझ पाना बहुत डिफ़िकल्ट था। क्योंकि एज ए कभी लग रहा था कि ये रिटर्न अवेकनिंग शुरू हो गई है, कभी लग रहा था कि ये सोलर सॉरी लूनर इक्लिप्स की एनर्जी जो बहुत हाई है, वो वो तो सच था कि लूनर इक्लिप्स की एनर्जी बहुत इंटेंस थी, बहुत हाई थी, लेकिन सबसे बड़ा जो रोल प्ले इस एनर्जी ने किया और जिसका रीज़न था वो ये है कि 5D लेवल से कनेक्टेड होना। तो 5D लेवल पे जब हम कनेक्टेड होना शुरू करेंगे या फिर हम उसको समझने के लिए जब हम प्रयास करेंगे, तब हमको समझ में आएगा कि जो पीछे जो हमारे साथ में घटा है उसका रीज़न क्या है। तो पहले आपने नेगेटिविटी का इफ़ेक्ट को देखा, यानी डीमंस अटैक्स को देखा। तो एक बात यहाँ पे ये क्लियर होती है, मैंने अपनी एक वीडियो में बोला कि डीमंस एनर्जी का अटैक मतलब अटैक होना शुरू हो गया है काफ़ी समय पहले। तो उस समय मैंने जब बोला तो ये जो साल है, ये साल बहुत ही अपने आप में एक पोर्टल है, ठीक है। एक तो ये सैटर्न का साल है, दूसरी नंबर बात कि 8 नंबर जो है इन्फिनाइटी का नंबर है। अगर हम सैटर्न को साइड में हटा दें तो 8 नंबर को हम अगर लेते हैं तो आप सभी जानते हैं ये यूनियन का नंबर होता है, ये इन्फिनाइटी का नंबर होता है। इन्फिनाइटी मतलब अनंत वाली एनर्जी। तो ये एक साल जो है अपना ये 2024 जो है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा पोर्टल है, जो कि हम ये नहीं कह सकते कि वन वन का पोर्टल अच्छा है या टू टू का पोर्टल अच्छा है या थ्री थ्री का पोर्टल अच्छा है या और जो पोर्टल आएंगे वो अच्छे हैं। हम ये कहेंगे कि अपने आप में ये पूरा ही साल एक पोर्टल है और ये जो पोर्टल है ये एक इस तरह के मतलब इसको समझ पाना ना सच में बहुत ही डिफ़िकल्ट है। लेकिन जितना मैं समझ पाई हूँ और जितना मुझे मैसेजेस एंड डाउनलोडिंग हुई है और जो मुझे बताया गया है उस वेज पे मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहूँगी कि जैसे मैंने कहा कि ये पोर्टल अपने आप में ही एक पूरा साल पोर्टल है। तो यहाँ पे क्या हुआ ना कि स्टार्टिंग जब शुरू हुई जनवरी की तो बहुत सारी एनर्जीज अच्छी रही, पॉजिटिव रही, लेकिन सडनली एनर्जीज ने चेंज कर लिया और यहाँ पे बहुत सारी नेगेटिविटी का भी बार हमने देखा, पॉजिटिविटी को भी देखा, यूनियन को भी देखा और मतलब बहुत लोगों के रीयूनियन भी हुए हैं, बहुत लोगों की शादी भी हुई, बहुत कुछ देखा। लेकिन यहाँ पे पूरी बात मैं अगर करूँ इस पोर्टल को लेकर के, जो कि ये पूरा साल अपने आप में एक पोर्टल है, तो यहाँ पे ये बात कर रहा है 5D लेवल की। तो यहाँ पे हम ना अपनी परेशानियाँ, जैसे ही हमारी लाइफ में नेगेटिविटी आया और एनर्जी का प्रेशर बढ़ा, तो हम ना अपने आप में जैसे डिस्ट्रैक्शन में चले गए और हमको लगा कि हमें सुकून चाहिए, और सुकून के साथ साथ में जो हम सुकून ढूंढ रहे थे, बैलेंस ढूंढ रहे थे, उसकी बजाय हमें बहुत हैवी एनर्जी को फील किया, बहुत डिस्ट्रैक्ट हुआ, पेन बहुत हमने फील किया। सेवन चक्रास में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिले, खासकर सोलर प्लेक्सिस को लेकर के और क्राउन को लेकर के तो बहुत ज़्यादा ही इफेक्ट आया है। रूट चक्रा यानी कि लोअर चक्रा, जो तीनों चक्रा हैं वो, और क्राउन चक्रा जो सबसे ऊपर है वो, और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो चक्रा का रोल इस इसमें रहेगा, खासकर इस पोर्टल में, वो रहेगा थ्रोट चक्रा। तो ये जो चक्रास को लेकर के हमारी गड़बड़ी शुरू हुई, तो इसके पीछे का रीज़न जो था उस समय, तो जो हमें मैसेजेस मिले हम वो सब आपको बताते ही जा रहे थे एंड आपको समय समय पे गाइडेंस भी हम दे रहे थे। लेकिन जैसे ही हमको अब ये जो गाइडेंस मिला ना अभी राइट नाउ, तो हम पूरी तरह से सच में हिल गए कि ये क्या, हम तो कुछ और ही सोच रहे थे और ये क्या निकल के आ गया। तो एकदम से जैसे होता है ना कि भाई सारी चीज़ें बदल जाना। हालांकि मैं ये चीज़ें अपनी क्लास में तो बोली थी कि ये एनर्जी सच में इजी नहीं है, इसके पीछे के, इसके बिहाइंड जो सीन चल रहा है ना वो अभी समझ में नहीं आ रहा है किसी को, और सच में ही समझ पाना बहुत मुश्किल था। लेकिन जितना आ, मैं बताऊं आपको जो समझ में आया है, अभी भी बहुत कुछ ऐसा है जो मिस्टीरियस रहा है, अभी भी इतना चीज़ें क्लियर नहीं हुई हैं, लेकिन जितना मुझे मिला उतना मैं आपको बता रही हूँ कि ये जो एनर्जी आपके अंदर की जो एक तरह से फ्रस्ट्रेशन और बहुत हाई लेवल पे पहुंची, उसका रीज़न सबसे पहली बात तो ये है कि आपके अंदर की एनर्जीज़ को डेवलप करना एंड अपने अंदर की जो पावर है, एक तो पावर होती है जो शांत थी, ठीक है, और एक पावर है जो वो उग्र हो रही है, ठीक है, यानी कि masculine and feminine energy, inner feminine masculine की बात कर रही हूँ। तो पहले फेमिनिन जो थी हमारी, ठीक है, सब चीज़ें को कर रही थी कि ठीक है, बर्दाश्त किए जा रही थी हर चीज़ को, लेकिन अभी राइट नाउ क्या है ना कि अब divinefeminine बर्दाश्त नहीं कर रही हैं चीज़ों को, क्योंकि उनकी जो शांति थी वो शांति अब उग्र उग्रता में बदल रही है। उग्रता मतलब ये गलत नहीं है, इसका मतलब ये है कि डिवाइन खुद चाहते हैं कि आपकी एनर्जी जनरेट हो, हाई लेवल पे जाए। क्यों? क्योंकि अब तक ना हम सभी जो है 3D लाइफ के लिए बहुत सारी चीज़ें कर रहे थे, कोशिशें कर रहे थे, मिन्नतें कर रहे थे, डिवाइन के साथ में जुड़ के लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज़ कर रहे थे, इनर वर्क कर रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो चीज़ें किसी की पूरी हुई, किसी की मतलब एक होता है ना कि एक सब्र होता है, वो सब्र कहीं ना कहीं हमारा टूटता हुआ दिखाई दिया, क्योंकि वो चीज़ें अपने आप में ही एक बहुत बड़े लेवल पे जाके हमको समझ में आने लगा कि यार ये सब क्या है, क्यों है, और मतलब बहुत सारी शिकायतें हमारी शुरू हुई अपने आप को लेकर के भी, रिलेशनशिप को लेकर के भी, फैमिली को लेकर के भी, एंड इस जर्नी को लेकर भी और यूनिवर्स को लेकर भी। बहुत सारी शिकायतें अभी तक आपने की इन इन दो से तीन महीनों में। तो ये सारी चीज़ें आपकी होना लाजमी थी, क्योंकि यहाँ पे अब बात आ रही है डायमेंशनल एनर्जी की। अब जैसे मैंने उस समय आपसे बोला था ना कि बहुत सारी एनर्जीज अटैक कर रही हैं, तो उनके लिए जब रास्ता अर्थ का खुला, यानी Portal खुला, मैंने बोला ना, वापस मैं एक बार फिर रिपीट करूँगी कि ये पूरा साल अपने आप में एक Portal है जहाँ पे कुछ भी आ सकता है और कुछ भी जा सकता है। समझ रहे हैं आप? जब एक रास्ता खुल जाता है तो उसमें आना जाना तो लगा रहता है, ठीक है। मान लो आपका घर का दरवाज़ा खुला है तो उसमें कोई भी आ सकता है और कोई भी बाहर जा सकता है, लेकिन अगर आप उसे बंद करेंगे, जैसे हम रात को बंद करते हैं तो रात को कोई नहीं आ सकता और आप भी नहीं जा सकते, क्योंकि एक चीज़, एक बाउंड्री सेट हो गई है कि ये सुबह ही खुलेगा, ठीक है, टाइम फिक्स हो गया। लेकिन ये जो साल का Portal है, इस साल का Portal का कोई लिमिट नहीं है अभी, ये वन ईयर तक ओपन रहेगा। और इसके साथ साथ में मज़े की बात ये है कि जो जितने पोर्टल्स आएंगे और फुल मून और ये जो सोलर इक्लिप्स भी अभी आ रहा है, ये सारे इस एनर्जी पे और चार चांद लगाएंगे। लेकिन हम सबसे मिस्टेक क्या हो रहा था ना कि हम एनर्जी उसको देख करके बौखला गए थे। बौखलाना मतलब कि कंफ्यूजिंग में चले गए कि यार ये हो क्या रहा है, इधर से भी प्रॉब्लम, उधर से भी प्रॉब्लम, इधर से भी प्रॉब्लम। एक्चुअली में हम इस Portal की एनर्जी को नहीं समझ पा रहे थे, क्योंकि आ, सही भी था, क्योंकि आ, इतनी सारी एनर्जी जब हमारे साथ में आएंगी तो डेफिनेटली हम नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि एक कन्फ्यूज़न हमारा ऑलरेडी बना रहता है, क्योंकि इतने भी हम वो नहीं है ना कि हम भी तो डिवाइनली गाइडेंस पे चलते हैं, तो डिवाइनली जो हम समझा रहे हैं तो हम उतना ही समझ सकते हैं और उतना हमारे अंदर कैपेसिटी नहीं कि हम डिवाइन के पा, पार जाके इतनी जल्दी देख पाएँ, उसके लिए बहुत समय लगेगा। तो आ, मैं सबकी बात कर रही हूँ, ठीक है। <laughs> तो ये जो समय था, इस एनर्जी को समझ पाना बहुत मुश्किल था, जिसकी वजह से सबने इसको सफ़र किया। लेकिन अब मैं ये बात कहना चाहूँगी कि Portal जो खुला है, जिसमें अब आप 5D कनेक्शन पे इतना स्ट्रॉन्गली जाएंगे, जो अब तक आप सुनते आ रहे थे एस्ट्रो ट्रेवल को, 5D कनेक्शन यूनियन को एंड 5D मैरिज, जो भी चीज़ें आप सुनते आ रहे थे वो अब आप एक्चुअल में रियलाइज़ करेंगे, एक्चुअल में उस चीज़ को जिएंगे। लेकिन उससे पहले जो नहीं समझ पाएगा इस एनर्जी को, वो इस एनर्जी के ट्रैप में फंस जाएगा। जैसे मैं फिर रिपीट करूँ, मैंने बोला एट नंबर की एनर्जी है, इन्फिनाइटी की एनर्जी है। जब इन्फिनाइटी है, इन्फिनाइटी मतलब कि चारों तरफ रास्ते खुले हुए हैं, चारों तरफ डायरेक्शन है, तो डेफिनेटली हम कंफ्यूज तो होंगे ना कि इस तरफ जाना है या उस तरफ जाना है, क्योंकि हमें उसमें से अपना डायरेक्शन सेलेक्ट करना है, राइट। तो अपना डायरेक्शन क्या है, मैं अब सीधे पॉइंट पे आ गई हूँ कि अपना डायरेक्शन क्या है, उसी डायरेक्शन को लेके चलिए, आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगा, डिस्ट्रैक्शन नहीं होगा। और ये Portal पूरा की पूरा आपको इतना हेल्प करेगा, ना केवल आपके रिलेशनशिप में हेल्प करेगा बल्कि आपकी मैटेरियल लाइफ में भी हेल्प करेगा, ग्रोथ को लाएगा, सक्सेस को लाएगा। इन्फिनाइटी का मतलब क्या है समझते हैं ना आप, सब कुछ अनंत सीमाएं, यानी कि अनंतता में हम जब कदम रखेंगे तो सब कुछ हमारे लिए वर्क करेगा। बट इसका एक शर्त क्या है इस Portal का, इस Portal का जो शर्त है वो ये है कि आपको एक डायरेक्शन चूज़ करना होगा और वो डायरेक्शन आपका इंटेंशनली पॉजिटिव हो और किसी के लिए गलत ना हो और किसी का उसमें हार्म नहीं होता हो। उस डायरेक्शन को अगर आप सेलेक्ट करते हैं जिसमें आपका भी कल्याण है, दूसरों का भी कल्याण है और सबके लिए वो ठीक है, मतलब किसी को आपकी वो करने से प्रॉब्लम नहीं है, या फिर आपके अंदर किसी चीज़ को लेकर के लालच नहीं है या लालच की वजह से आप किसी को हर्ट तो नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये चीज़ बस आपको ध्यान में रखनी है और अपना डायरेक्शन सेलेक्ट करना है। अब आप बोलेंगे मैम डायरेक्शन कैसे सेलेक्ट करें, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ऑलरेडी इतनी सारी टेंशन बनी हुई है, ऊपर से आप और हमें ये बोल रही हैं तो और हम ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं कि अब भाई किस डायरेक्शन को सेलेक्ट करें, क्योंकि अब तक जिस जिस डायरेक्शन पे आए हैं सिवाय हमको टेंशन के और वो एंजाइटी के, इन सब के कुछ मिल ही नहीं रहा। जब देखो जब कभी कुछ कभी कुछ, एक का कमेंट भी था कि हर बार इस Portal पे ये उस Portal पे वो। आपका कहना सच है, मैं आपकी इन बातों को समझती हूँ, मुझे बुरा नहीं लगा था, मुझे अच्छा लगा, क्योंकि मैं समझती हूँ आपके लेवल पे रह के उन चीज़ों को कि सच में जब हम इस चीज़ में होते हैं और उसको फेस कर रहे होते हैं तो बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। एक टाइम पे आके इंसान हारता ही है कि यार कब तक, आखिर कब तक ये सारी चीज़ें चलेंगी। तो डियर, फिर मैं यही बात कहना चाहूँगी कि ये Portal आपके लिए ओपन है और ये Portal मैं फिर वही कहूँगी कि ये सिर्फ नॉर्मल Portal नहीं, ये पूरा साल एक Portal है अपने आप में। अब यहाँ पे आप क्या-क्या अचीव कर सकते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना डायरेक्शन चूज़ करना है। डायरेक्शन पहले तो आप ये पता कीजिए कि आप चाहते क्या हैं।
ठीक है, सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि आप चाहते क्या हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दे रही हूँ, मान लो कि मेरी चाहत है आइसक्रीम <laughs> खाना, ठीक है, तो मैं उसी तरफ आगे बढ़ूँगी ना, मैं घर से बाहर निकलूँगी, आइसक्रीम की शॉप ढूँढूँगी, आइसक्रीम वाले के पास जाऊँगी, उससे आइसक्रीम सेलेक्ट करूँगी और वहाँ से लेके खाऊँगी, तो मेरा वो पूरा हुआ। ठीक है, अब उस बीच में जैसे मैं गई आइसक्रीम खाने, तो मेरे पास, अब मैंने सोचा कि मुझे आइसक्रीम खाना है, तो मेरे पास पैसा आएगा, कहाँ से आएगा कोई पता नहीं, क्योंकि वो वो डिवाइनली फोर्स आपको सपोर्ट कर रही है। ठीक है, आपको सपोर्ट करेगी, आपको पैसा आएगा बहुत सारा। आपको जैसे अगर आप पैदल जाते हो उस जगह, तो आपके लिए व्हीकल का यूज़ किया, मतलब दिया जाएगा, कोई ना कोई आपको हेल्प मिल जाएगी कि हाँ कोई ना कोई मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल बता रही हूँ कि आपको समझ में आए। मान लो मेरा फ्रेंड ही मिल गई या कोई भी मिल गया, मैं उसके साथ चली गई, उसने बोला चलो मैं आपको हेल्प कर देती हूँ या कर देता हूँ, तो ऐसे हम उसके साथ चले गए और हमको वहाँ पे शॉप पे छोड़ दिया आइसक्रीम लेने के लिए। तो वहाँ तक हम बहुत ईज़िली गए ना, पैसा अच्छे से आ गया, हम ईज़िली वहाँ पहुँच पाए, हमको कोई थकान नहीं हुआ और हमको आइसक्रीम मिला और हमने उसको इंजॉय करते हुए खाया। तो जब हम अगर इंजॉय करते हुए उस आइसक्रीम को ख़रीद रहे हैं तो उस समय हमें उसकी खुशी मनानी चाहिए कि यस, मेरा दिल था, मेरी ये विश पूरी हो गई। हम क्या कर रहे हैं कि हम उसकी खुशी मनाने के बजाय हम कुछ और सोच रहे हैं। अब जैसे यहाँ पे मैं मान लो कि मैं आइसक्रीम खाते खाते इस टेंशन में जाऊँ कि वो मेरा वो क्या होगा, उसका क्या होगा, ये क्या होगा, इन ऑल दैट, ठीक है, तो ये चीज़ गलत है। आपके लिए बताया जा रहा है इस Portal में कि पहले आप अपना एक छोटा या कोई बिग पिक्चर सेट कीजिए, उसके ऊपर आगे बढ़िए। जैसे फॉर एग्जांपल ये तो मैंने आइसक्रीम का दिया, कोई आपका कुछ भी एक्स वाई जेड आपका कोई बिग प्लान है, बिग सपना है, उसके बारे में सोचिए और फिर आपको हेल्प जो है डिवाइन खुद कराएंगे। बट यहाँ पे इंटेंस सेट करना होगा। आपका इंटेंस में इतनी ताकत, इतनी पॉजिटिव एंड इतनी वाइब्रेशन होनी चाहिए कि ये इंटेंस ऑन द स्पॉट इस Portal के पार जाए, क्योंकि अभी हम अर्थ Portal पे हैं और ऊपर का जो यूनिवर्सल Portal खुला है, तो हमारी आवाज़, हमारी वाइब्रेशन इतनी ऊंची हो कि वो अर्थ की Portal का जो हमारा डोर, लास्ट की जो एक बीच की जो डोर है अर्थ को और जो यूनिवर्स को कनेक्ट करती है, उस डोर से पार जाए वो वाइब्रेशन, ताकि वो हमारी मैनिफेस्ट हो जाए। मैं मैनिफेस्ट का यूज़ कर रही हूँ, लेकिन मैं ये कहूँगी कि आपका अलाइनमेंट हो जाए। जब आपकी एक बार ये चीज़ वहाँ पहुँच जाती है, आपकी गूंज या आपकी ये वाइब्रेशन अर्थ की एनर्जी से पार जाती है, तो फिर आपका एक लिंक जुड़ जाएगा डिवाइनली एनर्जी से, और उस समय आपका क्राउन चक्रा रिसीव करेगा चीज़ों को एंड आपकी ऑरा रिसीव करेगी। और जैसे जैसे आपका ऑरा और एनर्जी स्ट्रांगली कनेक्शन में आ जाएगा, उसी तरीके से आपके वाइब्रेशन को मैच खाते हुए इंसान या कोई ना कोई आपकी हेल्प करेगा। वो सोल आपकी हेल्प करेंगी, या वो मेंटोर हो सकते हैं, या कोई भी इंसान अननोन पर्सन आपके लाइफ में एक मेंटोर के रूप में आ जाए।
कोई पता नहीं होगा, लेकिन आपको हेल्प मिलेगा। तो समझ में आया मैं क्या कहना चाह रही हूँ। सबसे पहले अपना इंटेंट सेट करो, अपनी एनर्जीज़ को अलाइनमेंट में लेके आओ। और इस समय जिस जिसको भी चक्रास पे प्रॉब्लम हो रहा है ना, वो इसीलिए हो रहा है क्योंकि आपकी एनर्जी ना स्टक हो रही है, ना तो वो ऊपर जा रही है और ना वो वापस नीचे थ्री डी लाइफ में आ रही है। तो इस वजह से आपको जो क्राउन पे, अ, हैवी फील हो रहा है, अंदर से डिस्ट्रैक्ट फील हो रहा है, घुटन फील हो रही है, बेचैनी हो रही है। क्यों हो रही है बेचैनी, घुटन? क्योंकि वो एनर्जी चाहती है ऊपर अलाइनमेंट में जाना, लेकिन आप अपनी दिमाग की उपज से या माइंड गेम की वजह से उसको ना अटका के रखे हो, फंसा के रखे हो, जिसकी वजह से खुद भी दुख पा रहे हो और वो सोल भी दुख पा रही है। ठीक है, इस वजह से ये प्रॉब्लम्स आपको आ रही हैं। आई होप मैं अच्छे से आपको समझा पा रही हूँ कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ। तो ये डायमेंशनल एनर्जी आपके लिए पहले 5D लेवल पे आपको कनेक्ट करना चाह रही है, उसके बाद आगे की चीज़ें भी होंगी, क्योंकि अभी तीसरा मंथ निकला है, अभी फोर्थ स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, मिड तक आते आते हम इतनी हाई पोजीशन में चले जाएंगे, इतनी हाई एनर्जी में चले जाएंगे कि वहाँ पे सुकून होगा, आपके जीवन में इतना ग्रोथ आ जाएगा, ना केवल थ्री डी लाइफ की चीज़ों को लेके बल्कि रिलेशनशिप में हर चीज़ में ग्रोथ आएगा। लेकिन एक बात मैं आपको अलर्ट करना चाहूँगी, I know कि आपको शायद बुरा लग जाए मेरा ये कहना, इस समय अगर आप रिलेशनशिप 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 करते रहेंगे, उसी के पीछे लगे रहेंगे, उसी को लेकर के टेंशन में जाएंगे, दुख को मनाएंगे, तो फिर आपको प्रॉब्लम होगा। क्योंकि ये जो समय आपके लिए खुला है या ये जो Portal आपके लिए खुला है उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम्स आ जाएगा, क्योंकि ये Portal चाहता है कि आप यहाँ पे आए हैं as a twin flame journey में, जब आप आए हैं तो आपकी क्या जिम्मेदारी है, आपकी क्या अथॉरिटी है, आपकी क्या पावर है, उसको आप क्या यूज़ करेंगे। आप अगर अच्छी जगह यूज़ करते हैं तो हम आपको सपोर्ट करेंगे। अगर आप अपनी पर्सनल चीज़ों में ही उलझे रहेंगे या अपनी सेल्फ चीज़ों को लेकर के ही, अ, कंफ्यूज में रहेंगे तो ना तो ये Portal आपकी हेल्प करेगा और डिवाइनली भी आपको, डिवाइन भी आपको इतना जल्दी से फोर्स नहीं कर पाएंगे, बिकॉज वो फिर आपको और उस चीज़ को लेकर के पेन में लेके जाएंगे, ताकि आपके अंदर से उसका ट्रस्ट ख़त्म हो, आपके अंदर में दुख इतना हो जाए उस चीज़ को लेकर के कि आपका ट्रस्ट ही ख़त्म हो जाए। जब आपका ट्रस्ट ख़त्म होगा, आप उससे ऊब जाएंगे या दुखी हो जाएंगे, तब आप रा-, डायरेक्शन लेंगे कौन सा, अपने आप को ग्रोथ में लाने का, तब भी आप वही डायरेक्शन लेंगे, लेकिन तब तक का ये समय जो रहेगा वेस्ट जाएगा। तब तक इस समय में आप बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं और ये समय जो रहेगा फिर आपका पेनफुल रहेगा, क्योंकि आना तो आपको उसी रास्ते पे है। वो डिवाइन के अकॉर्डिंग या तो आप समझ के जाओ, एक तो होता है कि मैंने आपको बता दिया कि सीधा सीधा ये रास्ता जाना है और उस सामने आपके मंजिल है, और एक आप है कि आपको बताने के बाद भी आप नहीं, मैं तो अपनी मर्ज़ी की मालिक हूँ या अपनी मर्ज़ी का हूँ, मैं तो अपनी डायरेक्शन में जाऊँगा, आपने ये किया तो आप गए तो सही, या फिर अपने मन के दुखी, मन के कारण कि मन आपका चाह रहा है कि नहीं यार आपको इस डायरेक्शन पे जाना है, तो उस डायरेक्शन पे आप गए तो वहाँ पे आप सफ़र करेंगे।
इधर उधर थपेड़े खाएंगे, देखेंगे, लेकिन फिर भी वहाँ कुछ हाथ नहीं लगने वाला। फिर वापस आप सोचेंगे कि यार चलो अकेला ही चलना का अच्छा है, हमें अपने आप पे ध्यान देना चाहिए, ये वो सब, और फिर वापस आप उस पथ पे आएंगे। तो जब आपको उस पथ पे आना ही है तो क्यों ना आप अभी से प्रिपेयर होके जाइए, ताकि आपको उस पथ पे रिलेशनशिप भी मिलेगा, हर चीज़ मिलेगी, स्पिरिचुअल लाइफ में ग्रोथ मिलेगी, एंड जो डिवाइन आपको देना चाहता है, ये चीज़ तो मैंने अभी क्लियर नहीं किया आपको कि डिवाइन क्या आपको देना चाहता है, और वो मुझे भी क्लियर नहीं की है, तो उसके लिए सॉरी, ठीक है। लेकिन हाँ, मैं आपको गाइड इतना कर सकती हूँ कि अगर आप उस डायरेक्शन पे जाते हैं तो क्या क्या मिलेगा मुझे नहीं पता है, लेकिन इतना पता है कि लाइफ टोटल चेंज होने वाली है सबकी, एंड बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आपको मिलेंगे देखने को, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आया हो कि आपको डायरेक्शन में करना क्या है। आप अपना इंटेंस सेट कीजिए, अपना बिग पिक्चर देखिए और उसको लेकर के सिर्फ सोच के आगे बढ़िए। देखिए आपको इतना हेल्प मिलना शुरू हो जाएगा ना, इतना हेल्प मिलना शुरू हो जाएगा कि आप बोलेंगे कि यार लाइफ में प्रॉब्लम तो थी ही नहीं, बस हम प्रॉब्लम समझ के बैठे थे और हम अपने आप को रोक के बैठे थे, इसलिए हमको हेल्प नहीं मिल रहा था। तो अभी राइट now जिसको भी ये पेनफुल एनर्जी फील हो रही है या जो भी चीज़ें चल रही हैं, उसको साइड में रखिए, अपना इंटेंस सेट कीजिए एंड अपनी एक होता है ना प्रेयर, अपनी प्रेयर में अपनी उस चीज़ में इतनी ताकत पैदा कीजिए कि वो सारे आसमानों को चीर के वहाँ जाए, ठीक है। I hope इससे आप समझ पाए हों कि अपनी अपनी ची-, अपनी किसी शब्द में क्लियरिटी रखिए। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने आइसक्रीम का दिया, अभी जैसे मान लो कि आपको जॉब चाहिए, मैं सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ ताकि मैं आपको समझा पाऊँ अच्छे से। तो मान लो जॉब लेनी है तो मैं अब अंदर से प्रेयर कर रही हूँ कि मुझे जॉब मिल जाए, और मैं उस प्रेयर के लिए दिल से एकदम कनेक्ट हो करके उसको प्रेयर को कर रही हूँ। तो वो प्रेयर ना केवल मेरी Portal को पार करेगी बल्कि डायमेंशनल एनर्जी को भी पार कर जाएगी। तो अपने उस चीज़ में शक्ति लाना है, अपनी उस चीज़ में भरोसा लाना है, विश्वास लाना है और अपनी एनर्जी को एक सेंटर पॉइंट पे लगाना है। सेंटर इन द सेंस किसी चीज़ को मान लो फॉर एग्जांपल आपका सोल पर्पस ही है तो उसी पे ध्यान लगा के काम कीजिए, तो आपको वो हेल्प भी मिलेगा। और जो बैकअप में जो चीज़ें हैं, रिलेशनशिप है, मनी है, हेल्थ है, ब्यूटी है, वो सब आपको ऐसे ही मिलती जाएगी क्योंकि आपने डिवाइन की उस चीज़ को सेलेक्ट किया है एंड डिवाइनली आपने जो अपनी जीवन के जो उद्देश्य में जो लाए हैं उस काम पे ध्यान दिया है, जिस वजह से डिवाइनली चीज़ें आपको मेंशन करेंगे। तो I hope मैं अच्छे से समझा पाई हूँ। बाकी चीज़ें जो भी हैं मैं आगे आपको गाइड करती रहूँगी, तो उसके लिए मेरे साथ बने रहिएगा। और मैं बताना चाहूँगी कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि सच में ये साल अपने आप में एक मिस्टीरियस भरा रहेगा। इस साल को मैं नहीं, पूरी दुनिया याद करेगी क्योंकि इतना मिस्टीरियस भरा है और इतना पॉजिटिव है। देखो पॉजिटिव नेगेटिव का मतलब ये नहीं है कि मेरा कहने का मतलब है ये Portal खुला हुआ है, अब इसमें से कोई आ सकता है, कोई जा सकता है। अब आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका डायरेक्शन कहाँ है। अगर आप डायरेक्शन से डिस्ट्रैक्ट हैं तो आप बहुत सारी चीज़ों को बुलाते रहेंगे, क्योंकि आपका कॉन्शियस माइंड उन चीज़ों को एक्टिव करेगा, क्योंकि आपके दिमाग में कुछ भी चल सकता है, आप ज़रा सी चीज़ को नेगेटिव बदल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं और बहुत सारी चीज़ें जा रही हैं, तो ये चीज़ें बनी रहेंगी। लेकिन अगर आपके सामने एक डायरेक्शन है तो फिर आप गलत चीज़ों को नहीं सेलेक्ट कर पाएंगे, बल्कि आप उन चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे, उन चीज़ों को आमंत्रित करेंगे अर्थ Portal पे, जिसके लिए आपको भी ज़रूरत है और इस अर्थ को भी ज़रूरत है। तो देखिए, मैंने पहले भी ये बात ये बोली थी आपको कि आपको ये जानना है कि अर्थ के लिए क्या ज़रूरी है, वो चीज़ मैनिफेस्ट कीजिए, उस चीज़ को लेकर के आगे बढ़िए और उस इस लोक से उस लोक से मतलब इस लोक से निकल के उस लोक से उस चीज़ को निकाल के लाना है या फिर उसको अलाइनमेंट में लाना है। तो ये आपके हाथ में है कि आप क्या कैसे करते हैं। तो या गाइज़, ये है आपके लिए मैसेजेस। I hope आपके लिए सारे आंसर्स मिल गए होंगे और जो भी है मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कितना रेजोनेट हुआ, नहीं हुआ, जो भी है। और साथ में मैंने पायराइट के स्टोन एंड ब्रासलेट हील करके निकाले हैं और अभी भी मैं सोलर क्लिप्स का जो ये समय शुरू हो चुका है, जब से लूनर क्लिप्स गया तभी से मैंने हील और चार्ज भी निकाल दिए हैं और भी स्टोन्स, क्योंकि मैंने इस बार ना अपनी एनर्जीज़ को स्टोन्स पे लगाया है हीलिंग को, ताकि मैं ना केवल DM DF बल्कि मैं आपके फैमिली मेम्बर की भी हेल्प कर पाऊँ। जैसे फैमिली में किसी को बीमारी है, किसी को प्रॉब्लम है, किसी का रिश्ते ख़राब हैं, भले ही वो उस जर्नी में नहीं है लेकिन रिश्ते बहुत, आज की लाइफ में रिश्ते बहुत टूट रहे हैं। तो मैं हर एंगल से काम करना चाह रही थी और इसीलिए डिवाइन ने मुझे इस चीज़ को लेकर के बहुत हेल्प किया है। सीरियसली गाइस, मुझे स्टोन्स को, मैं जब से स्टोन्स का काम करना शुरू किया है ना, इतना पॉजिटिव वाइब्रेशंस मुझे रिसीव होती है जब मैं स्टोन हील करती हूँ, तो बहुत सपोर्ट मिल रहा है मुझे। तो thank you so much आप सबके लिए कि मैं इस सब पे आ पाई, क्योंकि आप सब नहीं होते तो मैं आज यहाँ नहीं होती। और सबके लिए thank you. और जैसे मैंने कहा पायराइट का मैंने स्टोन और ब्रासलेट चार्ज किया है, तो पायराइट स्टोन आप अपने घर में रख सकते हैं, अपने Job/ Carrier के जहाँ आप बिजनेस करते हैं वहाँ रख सकते हैं, क्योंकि ये पायराइट आपके अनचाहे कस्टमर्स को भी लेके आएगा। एंड मतलब कि आपको पता नहीं चलेगा कहाँ कहाँ से कस्टमर्स आएंगे, कहाँ कहाँ से मनी को ये अट्रैक्ट करेगा, बहुत सारे क्लाइंट को जोड़ेगा, बहुत सारे लोगों से आपसे जुड़वाएगा, आपके जीवन में पैसों को लेकर के जो प्रॉब्लम है उसे ख़त्म करवाएगा। और ब्रासलेट आप पहनेंगे तो वो भी यही काम करेगा। तो दोनों ही आपके लिए हेल्पफुल हैं। तो आप चाहते हैं लेना तो आप बुक कर सकते हैं और इसका सारा डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और मैंने एक वीडियो भी डाला है शॉर्ट में, तो वहाँ जाके भी आप मुझे इसको सुन के एंड इसकी क्वालिटीज़ को समझ के ले सकते हैं। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और अपना डायरेक्शन सेलेक्ट कीजिए। Bye bye.